हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल बालक ज्ञान में। दोस्तों आज हम आप लोग के लिए विलोम शब्द लाए हुए हैं। दोस्तों हम वही क्वेश्चन लाए हैं जो आपके एग्जाम में बार बार पूछते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, आगमिक शब्द का विलोम क्या होगा? तो आगमिक का सही जवाब हो जाएगा बी, विगत होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो है, जड़ शब्द का विलोम क्या होगा? तो 2 का सही जवाब हो जाएगा सी, चेतन होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो है, आकाश शब्द का विलोम क्या होगा? तो आकाश का सही जवाब हो जाएगा पताल होगा। अगला क्वेश्चन जो है, पुरस्कार शब्द का विलोम क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दंड। अगला क्वेश्चन जो है, आलसी का विलोम है, आलसी का विलोम है, तो 5 का सही जवाब हो जाएगा सी, परिश्रमी होता है। आस्तिक का विलोम शब्द होता है यानी विपरीतार्थक शब्द यानी विलोम शब्द होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी, नास्तिक होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, कायर का विलोम शब्द होगा, तो 7 का सही जवाब हो जाएगा ए, बहादुर होता है। खड़ा का विलोम शब्द होगा, खड़ा का 8 का सही जवाब होता है खोटा होता है, खड़ा खोटा। अगला क्वेश्चन जो है, उद्धंत का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा 9 का है ए, विनम्र। अगला क्वेश्चन जो है, सकार का विलोम होगा, सकार का सही जवाब हो जाएगा ए, निराकार। अगला क्वेश्चन जो है, ज्ञात का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही अज्ञात होगा। निंदा का विलोम शब्द होगा, 12 का जो है ए, स्तुति होगा। अगला क्वेश्चन जो है, धरती का विलोम शब्द होगा, इसका आकाश होगा। चलिए अगला जो क्वेश्चन है,
मम्मा अभी पढ़ाई नहीं करते।
वैध का विलोम शब्द है, वैध का विलोम शब्द है, 14 का सही जवाब हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन जो है, 15 अनुराग का यानी अनुराग का विलोम शब्द होगा, 15 का सही जवाब हो जाएगा बी, विराग होगा। अगला क्वेश्चन जो है, अर्थ का विलोम शब्द होगा, तो 16 का सही जवाब हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन जो है, अस्थावर का विलोम शब्द होगा, 17 का सही जवाब हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन जो है, नर का विलोम शब्द होगा, नर का 18 का सही जवाब हो जाएगा डी, नारी। अगला क्वेश्चन जो है, तलवार का विलोम शब्द होगा, 19 का सही जवाब हो जाएगा 19 का बी। अगला क्वेश्चन जो है, आरंभ का विलोम शब्द होगा, 20 का ए है, अंत होता है। अगला क्वेश्चन जो है, अधम का विलोम शब्द होता है, 21 का सही जवाब हो जाएगा सी, अधम का हो जाएगा सी, उत्तम हो जाएगा। 22 का आर्द्र का विपरीत शब्द क्या होगा, तो इसका 22 का सही जवाब हो जाएगा ए, शुष्क होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, सृष्टि का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सृष्टि का प्रलय। अगला क्वेश्चन जो है मुख्य का विलोम शब्द होगा, 24 का सही जवाब हो जाएगा गौण। अगला क्वेश्चन जो है पुरस्कार का विलोम शब्द होगा, तो 25 का सही जवाब होगा दंड। अगला क्वेश्चन जो है संपत्ति का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा विपत्ति। अगला क्वेश्चन जो है ऋण का विलोम शब्द होगा, 27 का सही जवाब हो जाएगा सी उऋण। अगला क्वेश्चन जो है ग्रहण का विलोम शब्द होगा, ग्रहण का होता है 28 का सही जवाब हो जाएगा त्याग। अगला क्वेश्चन जो है कृपा का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ए कोप होता है। करुण का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा 30 का बी निष्ठुर। अगला क्वेश्चन है खंडन का विलोम शब्द होगा, 31 का सही जवाब हो जाएगा मंडन। अगला क्वेश्चन जो है घोष का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी अघोष। चलिए अगला जो क्वेश्चन है अर्वाचीन का विलोम शब्द होगा, तो 33 का सही जवाब हो जाएगा बी प्राचीन। अगला क्वेश्चन जो है प्रसार का विलोम शब्द होगा, प्रसार का होगा विलोम शब्द होगा, तो 34 का सही जवाब हो जाएगा ए संकुचित। अगला क्वेश्चन अनादर का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा सी आदर। अगला क्वेश्चन जो है कृतज्ञ का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा कृतज्ञ। अगला क्वेश्चन जो है विग्रह का विपरीत शब्द है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए संधि होता है। शिकस्त का विलोम शब्द होगा, तो 38 का सही जवाब हो जाएगा ए फतह। अगला क्वेश्चन जो है प्राचीन का विलोम शब्द है, प्राचीन का विलोम शब्द है बी अर्वाचीन है। अगला क्वेश्चन जो है प्रच्छन्न का विपरीतार्थ शब्द होगा, तो 40 का सही जवाब हो जाएगा सी प्रकट। स्वदेश का विलोम शब्द होगा, 41 का सही जवाब हो जाएगा डी प्रदेश। चलिए अगला जो क्वेश्चन है धनवान का विलोम शब्द होगा, 22 का सही जवाब निर्धन। अगला क्वेश्चन जो है हर्षाव का विलोम शब्द होगा बी दीर्घ होता है। उन्नति का विलोम शब्द होगा, 44 का सी अवनति होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है अस्थावर का विलोम शब्द होगा, 45 का सही जवाब हो जाएगा बी अस्थावर जंगल। अगला क्वेश्चन जो है शुष्क का विलोम शब्द होगा, तो शुष्क का अभी बताए थे हम लोग आर्द्र। अगला जो क्वेश्चन है पाश्चात्य का विलोम शब्द होगा, तो 47 का होता है डी पोस्टर। अगला क्वेश्चन जो है आदान का विलोम शब्द होगा 48 का ए प्रदान होता है। अधिकतम का विलोम शब्द होता है, इसका सही जवाब हो जाएगा ए न्यूनतम। अगला क्वेश्चन जो है आशा का विलोम शब्द होगा, 50 का सही जवाब हो जाएगा निराशा। चलिए अगला जो क्वेश्चन है कृष्ण का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा सी श्याम। कृष्ण का विलोम शब्द। अगला क्वेश्चन है गणतंत्र का विलोम शब्द होगा, 52 का सही जवाब हो जाएगा ए राजतंत्र। अगला क्वेश्चन है अंत का विलोम शब्द होगा, अंत का सही जवाब हो जाएगा आदि। अगला क्वेश्चन जो है अस्त का उल्टा शब्द होगा, तो 54 का सही जवाब हो जाएगा सी उदय। आयात का विलोम शब्द होगा, 45 का सही जवाब हो जाएगा डी निर्यात। अगला क्वेश्चन जो है अर्ध का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा 56 का ए अनत्य। अगला क्वेश्चन जो है जटिल का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी सरल होगा। ज्येष्ठ का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा सी कनिष्ठ। अगला क्वेश्चन है तम का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन जो है तमीर का विलोम शब्द होगा, तो ए होगा प्रकाश होगा। चलिए अगला जो क्वेश्चन है नींद का विलोम शब्द होगा, 61 का सही जवाब हो जाएगा बी वंध। परिश्रम का विलोम शब्द होगा, 62 का सही जवाब हो जाएगा विश्राम। अगला क्वेश्चन जो है प्रवृत्ति का विलोम शब्द होगा, 63 का सही जवाब हो जाएगा ए निवृत्ति। विशिष्ट का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा बी साधारण। लुप्त का विलोम शब्द होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा सी व्यक्त। दक्षिण का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा 66 का डी उत्तर होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है ध्वंस का विलोम शब्द हो जाएगा, तो सी निर्माण। नश्वर का विलोम शब्द हो जाएगा डी शाश्वत। अगला क्वेश्चन जो है नूतन का विलोम शब्द होगा, तो इसका सही जवाब होगा पुरातन।